हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आज का वीडियो बहुत यह इंपोर्टन और इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में मैं आप लोग को कराने वाला हूँ लेस्न नमबर 15 गिटार मुजिक थियोरी का सो अगर आपने इससे पहले के 14 लेस्न ने देखे तो आप लोगो सबके लिंक्स नीचे डिस्क्यूशन में मिल जाएंगे और आप लोग चैनल की प्लेलिस में जाके भी चेक कर सकते हैं वहाँ पर मैंने इसका एक सेप्रेट प्ले इसको फॉलो करें और स्टार्टिंग से एंड तक आप लोग सारी वीडियो देखें और आगे की रेगुलर वीडियो में बनाते रहूंगा ठीक है सो आज का लेस्न है नमबर 15 और आज हम सिखेंगे ट्राइट इंवर्जन के बारे में ठीक है सो हमने चार-पांच वीडियो इसको आप लोग सारी देखना सो लेस्न स्टार्ट करने से पर आप लोग सो बोलना चाहता हूं अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब में मरा तो प्लीज सब्सक्राइब मार दीजिए और नोटेशन बेल दवा दीजिए क्योंकि मैं आप लोग चाहते हैं ऐसी वीडियो के close-up लुक में है सो लेसे सार्ट करते हैं। पछले लेस्स हम लोग ने बात कि ताहरत आप लोगों को यह सब्सक्राइब लगैंतिक ताहरत चैनल और उप package सन्हियों सब्सक्राइब यह से सब्क्राइब अगर ने जड़ें ट Bakकर बेस्वह recognize प्रेम बमेश नौट्म Sindra तो आप लोग को इस नोट को चेंज करना है आप लोग को बता दिया है अगर आप लोग को इसे आगे वो शिफ्ट करेंगे ऐसे आप लोग को पता है कि युट कि नाम की ये चीज होती है और युट को ढूलने के लिए आप लोग को एक forsker है एक है तो युनिस्टर नोट बेसिकली वो दो नोट सोते हैं जो गिटार फ्रेट बोल में अलग लग जाएगे बसते हैं पर बिल्कुल सेम साउंड करते हैं जैसे यह वालो नोट और यह वालो नोट ठीक है तो इसको फाइंड करने का फॉमला है आप पांच फ्रेट आगे आए यह फाइव और एक फ्रेट एक श्रिंग उपपर तो आप लोगो युनिस्टर नोट मिल जाता है ठीक है आप लोगो जो थार्ड नोट था उसका बेस नोट यहाँ पर मिल गया आप लोग यहां से भी स्टार्ट कर सकते हैं ठीक है पर आप लोगो मैं सिंप्लिफाइड वे से स सिखाना चाहता हो वर्टिकली मैं आप लोगो अगले लेसम सिखाऊंगा सो अभी हम लोग सिफ इन तीन स्रिंग के बारे में बात करेंगे फिर इन तीन स्रिंग के बारे में बात करेंगे फिर इन तीन की स्रिंग के बारे में बात करेंगे तो हम लोग स्ट्रिंग बाई एक string उपर तो आप लोगो दो नोट यहाँ यहाँ पर मिल गए अब लोगो आप कौँसा बजा है रूट नोट तो रूट नोट आप लोगो बेस नोट था अब आप उससे बेस नोट नहीं रख सकते क्योंकि आप लोगो यह वाली string ऑक्योपाई हो चीगी है आप लोगो अग तो का अब लोगो अक्टेव धूना था आप लोग 2 नीशे आएंगे 1 यू नीशे और 2 अगे तो आप लोगो उसका oktave मिल दा तो आप सारे कामा बजाते हैं तो जो दो सा होते है इसक्ते हैं तो आप लोगो जो 3 नोट मिल गए यहाला आपको मिल गया 3rd नोट यहाला आप तो आपको मिल गया 5th note और इसकी निचे वाले जस्ट आपको मिल गया root note तो आप लोगों को जो next inversion होगा वह यह हो गया sorry तो आप लोगोंगते कौनकंशा सुन क्राइक्स कर रहे जो OUT शून कट्रब कर सकते हैं ऑगर आप लोग को यहां हो चीज जो रहां पेले कर सकते हैं पर अभी आप लोग इसको सीख लिए क्योंकि जैसे से आप ग्रो करेंगे आप लोगो पता चलेगा और आप लोगो इसकी नीड होगी तब आप लोग लेसंस में पीछे पक आएंगे टीक है यह बेसिकलिए आप लोग करते तब यूज होता है या फिर जैसे आप लोग कभी देखते हों कि कभी-कभी आप लोग के बीच के जो सोलो पार्ट सो इसमा आप लोग के कुछ कुछ कॉट शेप्स लगे तो जो आप लोग को भी समझे नहां थी कि इन्होंने कौन सा कॉट प् प्लेशन स्केर और च 스ड नोट को रूट्ट नोट को रूट नोट बनाना होगा जैसे पृष्ट नोट को रूट नोट बनाएंगे तो horizontal बात करें मैं आप लोगों को यह बार वार बता रहो ठीक है सो आप लोगों को जो आप लोगों का 5th note मिलके अपर राल स्टिंग मों यहाँ पर मिला है फिर आप लोगों को अखला जो note वो root note ढूणना है ठीक है सो इस पर आप लोगो root note आप लोगो secondary base note का work करेगा सो रूट note का अगर आप लोगो एक string पर ढूटना है आप लोगो क्या करेंगे एक दो तीन चार पांच और एक fret उपर मतले एक string उपर तो आप लोगो जो दो नोट वो एक के उपर एक आग एक के उपर ठीक है सो यह हो गया अप लोगो गःम का 3rd note Sorry 5th note यह पर आप लोगो root note अब आप लोगो ऻूटना है तो आप लोगो बता है कि जो last time आप लोगो root note होता है जो bass note होता इसा का आप लोगो octave प्लूटना होता है मिला है 12th fret 5th string और एक note यहां में मिला है 12th fret sorry 11th fret 4th string ठीक है तो यह 3 note आप लोगे अगला जो आप लोगे का ट्राइड हो शेप ऐसा कुछ बन गया ठीक है आप लोगे से ऐसे प्ले कर सकते है तो basically आप लोगे तीन ही ट्राइड शेप होते है होरिजॉंटल में ठीक है क्योंकि 12th fret के बाद आप लोगो बता है हर्ची रिपीट होने लगती है हर्ची symmetry वाइस से बिल्कुल सेम बजने लगती है अगर आप लोगो यहाला शेप का 4th inversion चाहिए हो चीक है horizontally तो आप लोग क्या करेंगे सिंपली आप लोग 12th fret के 5th string आ गाएंगे 1,2,3,4,5 जैसे आप कट नहीं है तो मैं इससे प्ले नहीं कर पाऊँगा ठीक है तो मुझकिल होगा जैसे आपने आप 5th fret से स्टार्ट करें थे याला शेप आप लोग 12th fret के आगे 5th fret आगे से अगर यही वाला शेप अब हम लोग ने यह बात करी उपर वाली तीन स्रिंग की अब हम लोग बात करते हैं इसके निचा ली तीन स्रिंग की तीक है तो आप लोगों को पता है कि 5th, 4th और 3rd string में आप लोगो जो शेप रहता है जो मेजर ट्राट का शेप रहता हो बिल्कुल सेम रहता है बिकॉस अब हम 2nd string को हिट नहीं किया है 2nd string है सारी culprit जैसे हम उसमें क्लिक करते हैं हम लोगों को एक note आगे बनाना पड़ता है पर अभी हम लोगों के पास 2nd string नहीं आई है तो हमारी जो शेप स्रिंगों बिल्कुल सेम रहेंगे 1st shape आप लोगों को बिल्कुल सेम रहेंगा और 3rd shape घाइगा तो अब हम लोग इस कि बात नहीं जैСे कि यहां पर जोают जूआ ताया आप लोगों को पता रहेंगे अब लोगों को एक फ्रेट आधि करेंगे से बात करें तो ऐसा था आप लोग का फिफ स्टिंग में तो फोर सिंग में अगर हम लोग सिमेट्री से जाये तो ऐसा होना चाहिए था पर अकॉर्डिंड डॉपपर दे ऑफ सेकिंड स्ट्रिंग हम लोग को इस वाले नोट को एक आगे शिफ करना पड़ेगा तो हमारा जो यहां से इनवर्जन होता था अभी आप लोग एक नोट शिफ करके नहीं बताऊंगा कि याला नोट आप यहां पर शिफ करेंगे याला नोट ठीके वह आपका अंडरस्टेंडेबल है ठीके जिसे हम लोग जो हमारा नेक्स शेप आता था वहां पर ठीके वो कुछ ऐसा आत कि आप लोग 4th, 3rd, 2nd string के बात करते हैं तो आप लोग जो 2nd string के याला नोट है यह नोट एक आखे आजएगा तो यह वाला finger यहां पर आजएगी तो आप लोग अगला इंवर्जन जो 4th, 3rd, 2nd string का होगा वो कुछ ऐसा हो जाएगा तो आप इसे प्रैक्रिकली प्ले करके आप लोग जाला अच्छा संग आएगा ठीक है और अगर आप लोग नेक्स शेप की बात करें तो जैसे हम लोग का 5th string में जो शेप होता था 5th, 4th और 3rd string में कुछ ऐसा होता था अगर हम लोग 2nd string में बिल्कुल सेम शेप लेगा है सिमेट्री से तो शेप ऐसा होने चाहिए ता बर हम लोग को याला नोट एक आगे शेप करना पड़ेगा तो शेप हो जागा वा ऐसा हो जागा तीनों एक बिल्कुल सेम फ्रेड माजेंगे तो यह होगा आप लोग का 2nd, 3rd और 4th string के inversions ठीक है तीन inversions बाके आप लोग इसके आगे symmetry लगा सकते ठीक है उसमा आप लोग कोई इस्यू नहीं है बिल्कुल सही work करेगा ठीक है जैसे आप लोग इसको बिल्कुल symmetry से नीचे लेकर आते तो आप लोग वापीस B string हिट कर जाते हैं यहां से तो आप लोग इस नोट को एक आगे shift करना होता है तो यह नोट जो शेप बदब कुछ ऐसा बन जाता है महलक से आप लोग को revise देते रहनों पिछला की जिससे आप लोग को clarify होते रहे बाकी में आप लोग को इसके बार में पिछले रहसें में बिल्कुल डीटेल में बता चुकूंँ ठीक है तो यह होगे आप लोग का first shape first inversion second inversion बजाने के लाप लोग को का करना पड़ेगा आप ल बनेगा वह आप लोग का अगला shape बनेगा वह आप लोग का इसके जिसे आप एक निचे आते है एक निचे आप रहे आप लोग ने पिछला हरा दो तह हमारा उप पर लाई तीन श्रिंग का उसको हमें एक नीचे ले के आए और हम लोग ने याले nonट को जो बी स्टिंग ता को एक आगए तो क्या बन गया पो लोगा तो आम लोग आपर क्या प्रेस कर रहे हैं 9th string 3rd जो 9th fret 3rd string 8th fret 2nd string और 8th fret 7th string माला 1st string sorry जो next inversion बनेगा वो जैसे आप लोगए जो 2nd third second third of fourth fret में था string में था वो चैसे था बिल्कुص तीम बाँ लगा कि लिए कि अगर आम इसे से एक नीचे लेके हैं तो हम लोग B string यहां पर है तो B string वाला नोट हमें एक आगे करना पड़ेगा तो आप लोग जो शेप बन जाएगा वो दी शेप जासा बन जाएगा जैसे आप लोग D chord बजाते हैं हाँ पर वैसे की बस यह 12th fret मोझा तो यह हो गए आप लोग के सारे इंवर्जन्स आप लोग बिल्कुल सेम सारे जो फॉमले मन आप लोग को बताए कि आप लोग को थाल्ड नोट को आप लोग को प्रकुले के आना है फिर आप लोग को फिफ्फ नोट के लिग लेक्याना और रूट नोट लोग के तीन इंवर्जन्स है उसमें आप लोग को लगाने है मतल़ जो तीन ट्राइट सेम अग्यूमेंटेड माइनर और दिमनिश्ट ठीक है सो अग्यूमेंटेट का में अलग से लेसन लाऊंगा बिकास वह हलका से डिफरेंट है ठीक है उसके बारे माँ आप लोग को अ आपके लाघवीर अधुकस्क्रायलिस्टिक में डूढ़ना है और आप लोग को जो पातेएं hen लेकश में पनाना है। आप लोग यहाप पुरी प्लेलिस भी मिल जाएगी तो क्लिक मार कर लोग प्लेलिस चेक कर सकते हैं तो अब रेग्लोर विडियो जात रहेंगी बीकाश्ज में बहुत दो नहीं आ ला था सो मैं आपनों से मिलता हूँ किसी अगले लेसन में अच्छे से तिल दन में भाए जय हिंद